परीक्षाओं की तैयारी के लिए चैनल को Subscribe करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल बटन पर क्लिक करना ना भूलें।
हेलो फ्रेंड्स, माइसेल्फ पंकज और स्वागत है आपका लॉजिक Guru में। जी हाँ दोस्तों, आज का हमारा जो लेक्चर है वो है lecture number seven M S Access में। आज हम इसमें बताएंगे data type in M S Access and field properties, जो कि P G D C D C A first sem Makhanlal Chaturvedi university से है। हमारे सहयोगी संस्थान है वो है दक्ष एकेडमी धार से है, Khandwa institute professional study Khandwa से है, sunrise group of institute Mandsaur से है, एम आई सी टी एकेडमी जो हमारे सिवनी एमपी से है, C S C computer Seoni MP से है, TMC computer education Sagar MP से है। तो ज़्यादा समय लेते हुए इस वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe करिए, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को Like करिए और हाँ दोस्तों बेल बटन पर क्लिक करना ना भूलें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके, और वीडियो को Share ज़रूर करिए ताकि आपके दोस्तों को भी ये काम में आए। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं data type in M S Access. Introduction देख लेते हैं। किसी भी डेटाबेस एप्लीकेशन में जब सूचनाओं को रखा जाता है तब उसे कंप्यूटर की मेमोरी में संग्रहित करके रखने की आवश्यकता होती है। ठीक है, स्वाभाविक सी बात है, जब सूचनाओं के प्रकार के आधार पर यह निश्चित होता है कि मेमोरी में कि-, कितने स्थान की आवश्यकता होगी। जब भी MS Access में डेटाबेस तैयार किया जा सकता है तब टेबल के रूप में उसकी संरचना तय की जाती है। इस संरचना का निर्माण करते समय एक या एक से अधिक फील्ड का नाम दिया जा सकता है। इसी के साथ ही इसका डेटा टाइप भी निर्धारित किया जाता है। प्रारंभ में प्रत्येक फील्ड का डेटा टाइप टेक्स्ट होता है जिसे आवश्यकता के अनुसार परिवर्तित किया जा सकता है। ठीक है, MS Access में निम्न प्रकार के डेटा टाइप होते हैं। तो ये हमने इंट्रोडक्शन में जो आपको बताया डेटा टाइप क्या होता है, एक्चुअल में डेटा के एक प्रकार को डेटा टाइप बोलते हैं। जैसे कि आपका नाम कैरेक्टर टाइप का होता है, डेटा है कैरेक्टर टाइप का, टेक्स्ट टाइप का। आपका मोबाइल नंबर एक न्यूमेरिकल डेटा है, आपका डेट ऑफ बर्थ एक डेट टाइप का डेटा है, है ना। आपका परसेंटेज जो एग्जाम में आया है पास होने वाला वो एक पॉइंटिंग डेसिमल डेटा है, दशमलव वाली संख्याओं वाला डेटा है। तो इस प्रकार से बहुत सारा जो डेटा होता है उनका एक टाइप होता है, उसी को हम डेटा टाइप कहते हैं। इसी प्रकार से MS Access में भी डेटा स्टोर होता है, उनका एक टाइप होता है। जब भी हम वहाँ पे कोई फील्ड का निर्धारण करते हैं उसमें स्टोर होने वाले डेटा का टाइप भी हमें देना होता है कि उस फील्ड में किस टाइप का डेटा स्टोर होगा। ठीक है, तो MS Access में किस प्रकार का डेटा उपयुक्त होता है ये देख लेते हैं हम।
सबसे पहले टेक्स्ट, ये एक डिफ़ॉल्ट डेटा टाइप होता है। इस इस प्रकार के डेटा टाइप होते हैं। यह एक डिफ़ॉल्ट डेटा टाइप होता है। जब कभी शब्दों के रूप में सूचनाओं को संग्रहित करना होता है कैरेक्टर में, तब उस डेटा टाइप का प्रयोग किया जाता है, जैसे नेम, एड्रेस आदि। इस डेटा टाइप के डिफ़ॉल्ट साइज 50 कैरेक्टर होती है। यदि किसी फील्ड का डेटा टाइप टेक्स्ट निर्धारित किया गया तब इनसे अधिकतम 255 कैरेक्टर तक हम इसमें लिख सकते हैं। फिर एक मेमो डेटा टाइप होता है। ये डेटा टाइप के, ये टेक्स्ट डेटा टाइप के समान ही होता है, परंतु इसमें डेटा टाइप पर टेक्स्ट की अपेक्षा अधिक कैरेक्टर लिखे जा सकते हैं। यदि किसी फील्ड में के डेटा टाइप में मेमो निर्धारित किया गया है तब इसमें टिप्पणी या पैराग्राफ आदि के रूप में सूचनाओं को रखा जा सकता है। इसमें अधिकतम पैंसठ हज़ार पाँच सौ पैंतीस कैरेक्टर तक लिखा जा सकता है। ठीक है, तो अगर कोई छोटा डेटा है तो आप टेक्स्ट ले लीजिए और बड़ा कैरेक्टर वाला डेटा है तो आप मेमो लीजिए। चलिए अगला है नंबर। जब डेटा टाइप को तब उपयोग में लाया जाता है, इस डेटा टाइप को तब उपयोग में लाया जाता है जब फील्ड में ऐसी सूचनाएं रखनी हो जिसमें केवल अंक, डिजिट, दशमलव बिंदु वाली सिंबल, मुद्रा चिन्ह, करेंसी सिंबल आदि आते हैं। इसका प्रयोग गणनाओं में किया जाता है, न्यूमेरिकल डेटा टाइप रखा जाता है। एक्सेस 2007 में इस डेटा टाइप को निम्न प्रारूपों में रखा जा सकता है। जर्नल नंबर, इस प्रारूप में अंकों को सामान्य रूप में स्टोर करके रखा जाता है। करेंसी, इस प्रारूप में अंकों को दशमलव या डॉलर चिन्ह के साथ प्रदर्शित किया जाता है। यूरो, इस प्रारूप में अंकों को दशमलव यूरो चिन्ह के साथ प्रदर्शित किया जाता है। फिक्स्ड, इस प्रारूप में अंकों को दशमलव के दो स्थान तक प्रदर्शित किया जाता है। स्टैंडर्ड, इस प्रारूप में अंकों के साथ चिन्ह कॉमा का प्रयोग करते हुए प्रदर्शित किया जाता है। परसेंट, इस प्रारूप में प्रतिशत चिन्ह के साथ प्रदर्शित किया जाता है। और साइंटिफिक, इस प्रारूप में अंकों के साथ वैज्ञानिक ढंग से प्रदर्शित किया जाता है। चलिए अगला जो डेटा टाइप आता है वो डेट एंड टाइम आता है। इसमें दिनांक व समय से संबंधित डेटा की प्रविष्टि की जाती है। MS Access 2007 इस डेटा टाइप को निम्न में से किसी एक प्रारूप में रखा जा सकता है। जर्नल डेट, इस प्रकार के डेटा में दिनांक प्रदर्शित M M D D Y Y प्रारूप में होता है। इसमें पहले माह, उसके बाद दिनांक, अंत में वर्ष के दो ही अंक में प्रदर्शित होते हैं। जैसे कि 5 अप्रैल 2014 का प्रदर्शन दो हज़ार चार, ज़ीरो फोर ज़ीरो फाइव फोर्टीन के रूप में होगा। मीडियम डेट, इस प्रकार के प्रारूप के चुनाव करने पर डेट का प्रदर्शन 5 अप्रैल के लिए 5 अप्रैल 14 होगा। लॉन्ग डेट, इस प्रकार के डेटा को प्रदर्शित करने के लिए ठीक उसी प्रकार से होगा जैसे कि कंट्रोल पैनल में लॉन्ग डेट की सेटिंग में किया जाता है। शॉर्ट डेट, इस प्रकार के डेटा में दिनांक का प्रदर्शन ठीक उसी प्रकार से होगा जैसे कि कंट्रोल पैनल की शॉर्ट डेट की सेटिंग में किया था, मतलब अपने जिस पर डिपेंड करेगा अपनी सेटिंग पे कंप्यूटर की।
चलिए, लॉन्ग टाइम, इस प्रकार के डेटा में समय का प्रदर्शन ठीक उसी प्रकार से होगा जैसा कि कंट्रोल पैनल में लॉन्ग टाइम के साथ किया था। अपन टाइम भी सेट करते हैं यहाँ पर। मीडियम टाइम, मीडियम टाइम, इस प्रकार के डेटा के समय में लॉन्ग टाइम के साथ प्रदर्शित सेकंड को हटा दिया जाएगा। शॉर्ट टाइम, इस प्रकार के डेटा में समय में प्रदर्शित होने वाले मीडियम टाइम के प्रदर्शन में ए एम पी एम को हटा दिया जाएगा। करेंसी, इस प्रकार के डेटा भी अंकों पर आधारित होते हैं। ये मुद्रा डेटा इस प्रकार की प्रारूप में निम्न है। जर्नल नंबर, इस डेटा प्रारूप में अंकों का प्रदर्शन ठीक उसी प्रकार से होता है जैसे जैसे उसे टाइप किया जाता है। इसे डेटा का ऋणात्मक भी कहा जाता है। इस प्रकार के डेटा ऋणात्मक भी हो सकते हैं। करेंसी, इस डेटा प्रारूप में अंकों में दशमलव के पूर्व हजार प्रदर्शित होता है तथा ऋणात्मक संख्या का प्रदर्शन में होता है, मतलब परसेंटेज में होता है। इस प्रारूप में दशमलव के दो अंकों में निर्धारित किया जाता है। इस प्रकार के डेटा में अंकों के साथ मुद्रा चिन्ह के रूप में डॉलर स्वतः ही प्रदर्शित होता है। चलिए अगला आता है ऑटो नंबर। इस प्रकार का डेटा सिर्फ फील्ड में प्रयोग किया जाता है, उस चिन्ह में डेटा प्रविष्टि करने की आवश्यकता नहीं रहती। जब हमें टेबल में एक रिकॉर्ड की प्रविष्टि पूर्ण कर लेना है तब उस फील्ड में एक अंक स्वतः ही बढ़ जाता है। अर्थात इस डेटा से यह सूचना प्राप्त होती है कि इस टेबल में कितने रिकॉर्ड प्रविष्टि की गई। इस प्रविष्टि को परिवर्तन के परिवर्तित नहीं किया जा सकता। मतलब ऑटो नंबर एक ऐसा नंबर है जिस फील्ड के लिए रख दिया जाता है, वहाँ पे आपको डेटा इंटर करने की आवश्यकता नहीं है। ऑटोमेटिकली जब जब आप रिकॉर्ड इंसर्ट करते जाएंगे एक एक नंबर बढ़ता चलते जाएगा। ये डेटा टाइप ऐसा होता है। अटैचमेंट, इस प्रकार का इस डेटा टाइप का प्रयोग एक रिकॉर्ड के साथ एक से अधिक फाइल को अटैच करने के लिए किया जाता है। लुकअप विजार्ड, यह एक विजार्ड एक लुकअप फील्ड को उत्पन्न करता है जो लॉन्ग लिस्ट कोड सपोर्ट करता है। यस नो, इस डेटा टाइप का उपयोग टेबल में तार्किक मानों मतलब लॉजिकल वैल्यू को प्रविष्टि करने के लिए किया जाता है। इस डेटा को तीन प्रकार से true, false, yes, no, on, off इस प्रकार से मान दिए जाते हैं। जैसे मेल फीमेल रिजल्ट के लिए, पास या फेल स्टेटस के लिए ऑन या ऑफ आदि को प्रविष्टि करने के लिए फील्ड शीर्षक के नीचे दिए गए चेक बॉक्स को केवल चुनना होता है। यदि हम इसे नहीं चुनते तो ये इसमें फॉल्स या नो या ऑफ स्टोर हो जाता है। इस प्रकार के डेटा की इंडेक्सिंग नहीं की जा सकती है। इस प्रकार के डेटा को फील्ड का आकार एक अक्षर होता है। हाइपरलिंक, इस डेटा का प्रयोग ओएलई ऑब्जेक्ट डेटा प्रकार के रूप में किया जा सकता है, लेकिन इसका प्रयोग मुख्य रूप से डेटाबेस टेबल के फील्ड को इंटरनेट के किसी वेबसाइट से जोड़ने के लिए किया जाता है।
OLE object, इस प्रकार के डेटा में किसी ऑब्जेक्ट जैसे एक्सेल की स्प्रेडशीट या माइक्रोसॉफ्ट ग्राफिक्स का प्रयोग किया जाता है। इस प्रकार के डेटा का प्रयोग टेबल के रिकॉर्ड में object linking embedded OLE object जैसे ग्राफ या पिक्चर को स्टोर करने के लिए किया जाता है। इस फील्ड का अधिकतम आकार लगभग एक जीबी हो सकता है। इस प्रकार के डेटा की भी इंडेक्सिंग नहीं की जा सकती। चलिए अब आती है डेटा, डेटा टाइप के बाद आती है हमारी फील्ड्स प्रॉपर्टी। ये थे इंडेक्स, अभी हमने जो पढ़े थे वो थे MS Access में यूज़ होने वाले डेटा टाइप। अब आती है Field Properties. अब जब उसमें जो कॉलम बनाते हैं उसको फील्ड कहते हैं, उसकी कौन-कौन सी प्रॉपर्टी होती है। तो field property MS Access में सूचनाओं को एक टेबल, पंक्ति, रो अथवा कॉलम के रूप में रखा जाता है, जहाँ प्रत्येक रो एक रिकॉर्ड को निरू-, निरूपित करती है और प्रत्येक रिकॉर्ड एक से अधिक कॉलम से फील्ड को निरूपित करते हैं। फील्ड का निर्माण करते समय उसे डेटा टाइप की प्रॉपर्टी उसकी डिज़ाइन विंडो के निचले भाग में प्रदर्शित करती है। इस शीट में निर्धारित की गई फील्ड के अनुसार विभिन्न गुण प्रॉपर्टी प्रयुक्त होती है। कुछ मुख्य गुणधर्म निम्नलिखित है, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं। फील्ड के कुछ महत्वपूर्ण गुण होते हैं। चलिए मैं एक एक करके आगे बताता हूँ। पहला होता है फील्ड साइज। किसी भी फील्ड में रखे जाने वाले डेटा का अधिकतम आकार क्या होगा, इसका निर्धारण इस प्रॉपर्टी के द्वारा निर्धारित किया जाता है। इस property text, number, auto number, data type के लिए उपयोग में लाई जाती है। उदाहरण के लिए यदि डेटा टाइप टेक्स्ट प्रकार है तो फील्ड का साइज <coughs> जीरो से दो सौ पचपन, सॉरी जीरो से दो सौ पचपन तक हो सकता है। डिफ़ॉल्ट स्ट्रिंग, स्ट्रिंग फिफ्टी होती है। फॉर्मेट नंबर्स, डेट, टाइम एवं टेक्स्ट के प्रारूप को निर्धारित करने के लिए इस प्रॉपर्टी का उपयोग किया जाता है। उदाहरण के लिए यदि किसी टेक्स्ट प्रारूप में केवल अपर केस में डेटा को रखना हो तब फॉर्मेट के सामने ग्रेटर देन चिन्ह का टाइप करें, और यदि केवल लोअर केस में डेटा को रखना है तो फॉर्मेट के सामने लेस देन चिन्ह टाइप करें। इस प्रकार प्राइस के लिए इस फॉर्मेट में रखना हो तो करेंसी पर सेट कर सकते हैं, यहाँ से फॉर्मेट सेट कर सकते हैं। डेसिमल प्लेस, दशमलव स्थान की संख्या निर्दिष्ट करने के लिए डेसिमल प्लेस प्रॉपर्टी का प्रयोग किया जाता है। उदाहरण के लिए करेंसी प्रदर्शित में सिर्फ दो दश, दो दशमलव स्थान जैसा कि ये कोई प्रदर्शित करना हो, करेंसी संख्याओं को चार दशमलव स्थान जैसे कि ये के साथ प्रदर्शित करना हो, डेसिमल प्लेस प्रॉपर्टी को चार के लिए सेट करेंगे। नेक्स्ट जो आता है वो आता है इनपुट मार्क्स। फील्ड के रिक्त स्थान के साथ भरने हेतु कैरेक्टर को प्रदर्शित करने के लिए इनपुट मास्क प्रॉपर्टी का प्रयोग किया जाता है। यह सुनिश्चित करता है कि हमारे द्वारा परिभाषित फील्ड में डेटा उपयुक्त होगा।
कैप्शन, इस प्रॉपर्टी के द्वारा हम स्क्रीन पर दिखाई देने वाली फील्ड का नाम परिवर्तित कर सकते हैं। इस फील्ड का नाम बदलने के लिए आवश्यक नहीं होता, अगर आप उदाहरण वही रखना चाहें रख सकते हैं। उदाहरण के लिए यदि किसी फील्ड का नाम प्राइस है और हम चाहते हैं कि स्क्रीन पर उसका शीर्षक रेट दिखाई दे, तब उस फील्ड का प्रॉपर्टी शीट में यह शीर्षक रख सकते हैं। डिफ़ॉल्ट वैल्यू, किसी फील्ड की इस प्रॉपर्टी द्वारा हम प्रत्येक नए रिकॉर्ड के लिए उस फील्ड की प्रारंभिक मान सेट कर सकते हैं। के लिए यदि यस नो का प्रकार की एक फील्ड डिफ़ॉल्ट मान नो है, तो जब भी कोई नया रिकॉर्ड जुड़ेगा तो फील्ड में नो ही दिखाई दे, बाद में हम उसे परिवर्तित कर सकते हैं। डेटा वैलिडेशन, इस प्रॉपर्टी का उपयोग डेटा का मान निश्चित सीमा के अंतर्गत करवाने के लिए किया जाता है। इस प्रॉपर्टी का उपयोग करने के लिए निम्न दो अवयव उपयुक्त होते हैं। वैलिडेशन रूल, इस प्रॉपर्टी में किसी फील्ड के मान को जांचने की शर्त रखी जाती है। उदाहरण के लिए यदि किसी संख्या फील्ड का मान 18 से कम नहीं होना चाहिए, तब उस प्रॉपर्टी के लिए ग्रेटर देन इक्वल टू 18 रखा जाएगा। वैलिडेशन टैग, जब कोई प्रॉपर्टी वैलिडेशन रूल्स के अनुसार नहीं होती तब स्क्रीन पर गलत डेटा हेतु संदेश प्रदर्शित करने हेतु संदेश इस प्रॉपर्टी में लिखा जाता है। रिक्वायर, यह यस नो प्रकार की प्रॉपर्टी है। इसका मान यस कर देने पर फील्ड को रिक्त नहीं छोड़ा जा सकता, उसे भरना होगा। अलाउ जीरो लेंथ, किसी टेबल में क्या जीरो लेंथ स्ट्रिंग एक मान्य प्रविष्टि होगी निर्दिष्ट करने के लिए अलाउ जीरो लेंथ प्रॉपर्टी का उपयोग किया जाता है। इस प्रॉपर्टी सिर्फ टेक्स्ट मेमो और हाइपरलिंक टेबल फील्ड पर लागू होगी। इंडेक्स्ड, यह भी यस नो प्रॉपर्टी की प्रॉपर्टी होती है। इसमें द्वारा हम यह बताते हैं कि फील्ड के अनुसार डेटाबेस टेबल को इंडेक्स करना है या फिर नहीं करना है। शॉर्टिंग और फिल्टरिंग डेटा, टेबल में डेटा को किस फील्ड किसी फील्ड विशेष के आधार पर बढ़ते क्रम में या घटते क्रम में व्यवस्थित करने का कार्य शॉर्टिंग कहलाता है। टेबल को वांछित डेटा को निकालना फिल्टरिंग कहलाता है। ठीक है दोस्तों, मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को Subscribe करना ना भूलें। और अगर आपने नोटिफिकेशन के लिए बेल बटन पर क्लिक नहीं किया है तो उस पर क्लिक कर दीजिए ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और हाँ, कमेंट करके हमें बताइए वीडियो आपको कैसा लगा। Thank you.